सोना अउगलने वाली इस भूमि को भारत के इत्यास को बनाने वाली इस धरा को नमन करते वे बासंतिय नौरात्री की दितियाति थी को आप मैं अब सब का हिर्दे से विनंदन करता हूँ मैं अभी जम्मु कस्मीर के उधमपूर से आ रहा हूँ आप अनमान करिये जैसी सभा यहाँ पर हो रही है इतनी ही निस्चिंदता में वहाँ पर भी मैंने सभा की है क्या दसवर से पहले जम्मु कस्मीर में इस प्रकार की सभा संभा थी क्या नहीं थी ना लेकिन आज जम्मु कस्मीर में सांदार सभा हो रही है लोग लोग तंत्र की मुख्यधारा के साथ जुड़ रहे हैं जम्मु कस्मीर में भी वैसे विकास के आगे बढ़ रहे हैं वेन और भाईयों यह जो परिवर्तन हम सब को देखने को मिलना है कभी भारतिय जनसंग के संस्तापक स्यामा प्रसाद मुखर जी ने नारा दिया था कि एक देश में दो प्रधान दो बिधान और दो निसान नहीं चलेंगे नहीं चलेंगे स्यामा प्रसाद मुखर जी सईद हुए थे इस दोरी विवस्ता के खिलाब और सत्तर वर्सों तर कांग्रेस और उसके स्योगी दलों ने इस विवस्ता को दफन कर किस विवस्ता को पनाए रखा आतंगबाद पनपता रहा देश को डंक्ड मारता रहा निर्दोस लोग मरते रहे देश का विकास बादी तो होता रहा लेकिन बेहन और भाईयो सत्तर वर्स के बाद भारत माता के महान सपोग से नरेंद्र मोदी जी जैसा इससी बिक्टित्व देश के पास आया जिना ने कस्मीर के इस दंस को समाप्ट करते वे दारा तिन सो सत्तर समाप्ट के और जो भाजपा के कारे करता दसकों से नारा लगाते थे जहां वे बल्दान मुखर जीग वे कस्मीर हमारा है बैन और भाईयो आज उस कस्मीर को भारत का विन हिस्सा बना करके मोधी जी ने साविट कर दिया है कि हमारे लिए राष्ट धर्म ही सरोपरी है वे न और भाईयो यही इस्टिटिट आज 140 करोड का भारति दुनिया के अंदर जहां कहीं जाता है तो 140 करोड भारतियों को वहां सम्मान मिलता है लोगों के मानवे भारत के प्रति सम्मान का भाव पेता हुआ है ये भी मोधी जी के कारण बैन और भाईयों सीमा ये सुरक्सित हुई है आज आप देखते होंगे अगर कहीं कोई सिलेंडर किसी दुरखटना से फढ़ जाए न तो पाकिस्तान सभाई देता है कि नहीं नहीं हमारा योग हमारा कोई हाथ नहीं है इसमें क्योंकि उसे माहलूम है कि कहीं ऐसा नहों कि कहीं किसी आतंकी गद्विदियों में लिप्द पाकिस्तान परस्ट तत्व का हाथ हो और फिर एरिस्टाइक में देने के लेने पड़ जाए पाकिस्तान को पेन और भाईयों यह सारे और प्राकर्म भारत का जो देखने को मिलना है यह मोदी जी के नित्रत्व में भारतिय जनता पार्टी सरकार के करण देश के अंदर इंफ्रास्ट तक्चर का जो प्तार हुआ हाईवेय रेलवेय मेट्रो एक्सप्रेस वेय आई आई टी आएम मेडिकल कॉलेज और मेरट को तो कहना ही क्या है 12 लेन का एक्सप्रेस वेय के साथ मेरट दिल्ली के साथ सीधे जुड़ चुका है मेरट के लोग अब दिल्ली में नहीं रहना चाते बलकि दिल्ली के लोग अपने ले रहने के लिए मेरट में आवास बनाना चाते हैं सर्धना में और मुझप्पन अगर में रहना चाते हैं क्योंकि जो दोरी पहले पाँच घंटे में तै होती थी अब उस दोरी को मातर पैतालीस मिनट से एक घंटे में तै करना पड़ तै कर देते हैं रैपिड रेल बतीस हजार करोड उपे की रासी केंडर राज्य सरकार लगा करके रैपिड रेल की सुविधा के साथ मेरण को जोड़ चुकी है और बैन और वायों उत्तर प्रदेश का पहला स्पोर्ट सिनोष्टी मेटर ध्यान चंची के नाम पर इसी बिधान सवाच्छेतर में मुझप्फव नगर लोक सवाच्छेतर में बन रही है साथ सो करोड रुपे की लाकत से बन रहे हैं आप इस शुविधान है जो भी उसका मानक होगा और इंटरनेशनल स्टेंडर का होगा कोई समझोता नहीं होगा और वर्ड क्लास इनस्टी आपको हम लोग यहां परदान करने जा रहे हैं मेरट में वन डिस्टिक वन प्रोडक्ट में स्पोर्स आइटम को हम लोगों ने परमोट किया है आज मेरट की आइटम खेल की सामगरी दुनिया के अंदर विक रही है बेन और वाईयों मैं आप सबसे ही कहने के लिए आया हूँ एक तरब विकास और दूसरी तरब लोग कल्याण और गरीब कल्याण के कार्य हर घर नल की योजना हो हर घर बिजली का कार्य हो एक तरब भारत चार वर्स से स्टिक और लोगों को फ्री में रासन की सौगात दे रहा है और दूसरी तरह भिकमंगा पाकिस्तान कटोरा लेकर के दुनिया के अंदर भीक मांगता हुआ दिखाई दे रहा है ये परिवर्तन है अच्छा नेत्रत आता है देश को बिलंद्यों की उचाई तक पहुचाता है गलत दोग चुने जाते हैं पाकिस्तान जैसी दलित्रता आ जाती है और पाकिस्तान में जो दलित्रता है ये वहां के नेताओं के कर्मों के करण है और भारत में जो आद संपन्दता है यहां के ससी नेत्रत के करण मैं वायो, आप सबसे ही कहने केलिए आया हूँ यही कहने केलिए मैं आपके पास आया हूँ यह जो परिवर्तन आपको देखने को मिलना है मेरट में पस्तिली उतर ब्रदेश में जो लोग गमरा करने का कारे कर रहे हैं ये वही लोग हैं जिनाने संगीत सौम और संजीब बालियान को जेल के अंदर डाल करके यहां की जनता को कर्फियू में जोकने का काम किया था अब आज आप से ही कहने के लिए आया हो इचनाओ हमारा ब्यक्तिकत रूप से किसी ब्यक्तिके साथ मत भेद हो सकता है लेकिन विचारधारा रास्त धर्म हमारे रे सरों पर है और इसके साथ कोई समझोता नहीं हो सकता है जहां पर रास्त धर्म को चुनने क्या हो सकता पड़ेगी हम सब कुछ छोड़ करके रास्त धर्म को चुनेंगे और रास्त धर्म के लिए अपने आपको बैदान कर देंगे इसमें किसी भी प्रकार का कोई संकोच नहीं होना चाहिए और इसलिए मैं आप कावान करने के लिए आया हूँ हमें वह सरकार चाहिए जो कावड यात्रा चला सके करफियू लगाने वाली सरकार नहीं चाहिए करफियू लगाने वाले लोग नहीं चाहिए हम लोग इस बात को धिहान में दे जो लोग करफियू के पकसदर रहे दंगा पौलसी जिनकी इस पूरे छेत्र में यहां के निर्दोस नागरिकों पर जूटे मुकदमे दर्च करके यहां के नौजमानों के जीवन को जिन लोगोंने निगलने का काम किया था उन लोगों को कभी माप करने के अउस्सक्ता नहीं जोई लोग आये होंगे तमाम प्रकार की बाते कहने के लिए आये होंगे बेन और भाईयों मैं आपसे एक बात और कहना चाहता हूँ आपने महारणा प्रताप का जीवन देखा होगा महारणा प्रताप जब महारणा प्रताप की बात होती है तो भारत के स्वाभिमान की बात होती है भारत के सम्मान की बात होती है सधर्म और सरस्ट के लिए कैसा बल्दान चाहिए सत्ता नए घास की रोटी खाएंगे लेकिन बिदेशी हुकूमत के सामने कभी सिर नहीं जुकाएंगे बैन और वाईयों जिन लोगों ने कर्फ्यू करके इस छेत्र में बान बेटियों की इज़त को निलाम करने का काम किया था जो लोग यहां की बेटी और ब्यापारी के जीवन के लिए खत्रा बन चुके थे उन लोगों को फिर से पनपने का उसर मत दीजिए वे लोग आएंगे दुम दबा करके आएंगे बाद में गिरेबान को पकड़ करके इस पूरे छेत्र में फिर अविवस्तार और अजटता फैलाने का कारे करेंगे इसलिए मैं आज आप स्कावान करने के लिए आया हूँ दिकास में कोई कोताई नहीं बरती गई सुरकसा के साथ कोई खिलवार नहीं होने दिया बेटी और व्यापारी को सुरकसा का माहूल दिया और बैन और भाईयों हमें ब्यक्टिकाद मद्वेदों को दरकिनार करते वे देस के बारे में सोचना है देस और रास्ट धर्म से बढ़ करके हमारे लिए कोई कुछ नहीं हो सकता है और यही आवान करने के लिए आथ मैं यहाँ पर सरधना की भूमी पर आया हूँ यह बीरों की भूमी है और बीरता कभी कायरता नहीं दिखाती है साठ कट का रास्टा नहीं अपनाती है बीरता तो आसर आने पर रास्ट धर्म के लिए सर्वत सुने चावर करने के लिए अपने आपको तयार करती है और उसी बीरता का आवान करने के लिए मैं आपके पास आयों आपसे कहने के लिए यह देश पुरे देश के अंदर एक आवाज है मुझे तीन दिन पहले महारास्ट जाने का उसर प्राप्त हुआ था उससे एक दिन पहले मैं राजस्तान गया था अभी जमू कस्मीर से आ रहा हूँ और केवल या की सभा के लिए आया हूँ अन्य था मेरे और भी कारिक्रम थे मैंने का नहीं मैं जाँ गा सर्दला में इस बार जरूर जाँगा चौबिसी में मैं जरूर जाँगा और भेनों भाईो मैं इसलिए आया हूँ आपसे कहने के लिए जो लोग गुम्रा कर रहे हैं उनके गुम्राप मैं आनी कि आउस्सक्ता नहीं ये लोग कभी नहीं आएंगे फिर जाती के सौदागर उप्योग करेंगे बात में सौदेबाजी करके गायब हो जाएंगे हमें किसी भी ऐसे ब्रक्तिके बहकावी में नहीं आना है जिससे हमारा राष्ट धर्म खत्री में आए याद रखना इस देश के रास्ट धर्म को हमेसा खत्रा जब भी आया है इनी लोगों के करणाया है जिन्नौ ने जाती अता के आधार पर समाज के समज इकताने बाने को छिन भिन्ड किया है हमेशा अच्छिन भी न किया है और भायों मैं आपको इस बात के लिए अस्वस्त करता हूँ कि कोई माई के लाल बाल बाका नहीं कर सकता है सुरक्सा की इतनी पुक्ता भी वस्ताम ने की है यूपी के अंदर आज आप देखते होंगे बड़े-बड़े दुर्दांत माफियार अपरादी किस कजर उनकी दुर्गती हो रही है आप देख रहे होंगे जिनके नाम से ही लोग कर्फू जैसा माहौल होता था आज उनकी दुर्गती क्या है हर व्यक्ति देख रहा है इन माफ्या और अप्रादियों की इस्तिति क्या है आप रोज सोसल मीडिया के प्रेट फॉम को ठाकर के देखते होंगे एक गुर्दांत माफ्या ऐसा भी था बैन और वहयो जब वास समाजवादी पार्टी की सरकार के समय चलता था तो मुख्य मंत्री हो या मुख्य नायदीस इन सब के काफले रुख जाते थे और माफ्या का काफला निकलता था और जहा हमने कारवाई की उस माफ्या के खिलाब और उसको रगड करके कोट के सामने प्रस्तुत क्या तो उसकी पैट गीली हो गई थी उसकी पैट गीली हो गई थी और तब हमने कहा था उस समय उसको हमने कहा था कानून को रौंदने वाले आज कानून कितना बड़ा होता है या एसास हो रहा है कि नहीं हो रहा है और निर्दोस्ट लोगों को मारोगे तो मिट्टी भी नहीं मिल पाएगी और वेन और भाईयों इसलिए मैं आया हूँ आपसे कहने के लिए देखो जिनकी गर्मी हम सांत कर चुके हैं उनको गरम मत होने दीजिए अब इस छेत्र को विकास की मुक्यधारा के साथ जुड़ने दो उनकी सबकी गर्मी सांत हो गई है वे गए काम से और इसलिए मैं आप सबसे अपील करने के लिए आया हूँ कि पुरे देश की एक आवाज है पुरा देश एक ही स्वर में बोलना है और वा बोलना है कि फिर एक बार फिर एक बार मोदी सरकार फिर एक बार थोड़ा जोर से बोलिए यहां की आवाज दिली तक पहुँचाईए फिर एक बार फिर एक बार मोदी सरकार या मोदी सरकार की जो गूझ पूरे देश के अंदर है इस पूरी गूझ को घर घर पोँचाना है मोदी जी का प्रतनिधी बन करके और स्वयम मेरा प्रतनिधी बन करके आपको जाना होगा सैमत है सैमत है हमें कमल चुनाचिन देखना है आप सहमत हैं सभी लोग सहमत हैं बैन और भाईयो सरधना बिगच चुना में संजीव पाल्यान जितने वोड से जीते थे उसके दुगने वोड से जिताने की जम्यदारी सरधना को में दे रहा हो और बैन और भाईयो आप जिताएंगे तो मैं दुवारा फिराओंगा यहां पर आओंगा फिर दुवारा आ करके आपके साथ बैठूंगा और बैठ करके फिर आपसे चर्चा करूंगा और इसलिए आपसे पील करने के लिए मैं आया हूँ यह जिम्यदारी आपकी है मोदी जी को तीसरा कारे काल मिलना चाहिए क्योंकि मोदी जी के नित्रतों में आरा भारत ग्लोबल पावर बनेगा दुनिया की एक बड़ी ताकत बनेगा ग्लोबल पावर बनने के लिए बिक्सित भारत चाहिए और बिक्सित भारत के लिए बिक्सित उत्तर प्रदेश चाहिए और बिक्सित उत्तर प्रदेश के लिए बिक्सित मुझभा नगर और बिक्सित मेरठ भी चाहिए सेमत है ना और भिक्सित मेरटod मुजबफा नगर के लिए कमल चुनाचिन और भाज़पा चाहिए सेमत हैं? सभी लोग सेमत हैं? तो भाइए मेरे साथ फिर दोनों आत्थ दा करके बोलिये जहां तक मेरी आवाज जारे दोनों आद उठाइए दोनों आद उठाइए दोनों आद प्लाकर को बनेंगे भारत माता की भारत माता की